नमस्कार कहिए कैसे हैं आप और आपका परिवार मैं धीपराम हावर, मोटीशने स्पीकर और लाइप कोच आज का हमारा जो टोपिक है वह है जीवन के दो प्रमुख उद्देश उद्देश तो भूट सारे हो सकते हैं लेकिन आज भी हम दो प्रमुख उद्देशों पर बा शुखों का मुकावला हस्त हस्ते किया जा सकता है। सच बात तो यह है कि सुख सोर नहीं मचाता। दुख बहुत सोर मचाता है। इसे सोर ना मचाने दे। अब अपने को हम हस्ते, खेलते, जhod सीखें। सीखें तो इसमें अपना मस्तिस्क बड़ा बनाएं छोटा मस्तिस्क होता है तो दुख बड़ा लगता है हम अती भावक्ताम से बचें तता अपने आप में भावरात्मक संतुलन इस्थापित करें जैसे कि एक महानकवी ने सारगरवित सब्द कहें बहुती वो प्रेरिक हो स सकते हैं मैं रोता नहीं हूं क्योंकि मैं ऐसे वैसे किसी का होता नहीं हूं अर्थात यह है की प्रीत किये दुख होगा ही किन्तु यदि भावक्ता अति इसुख्वी दे सकती है तो अति दुख्वी कुछ बहुत ज़ादा सोर मचाता है कहने के अबलब यहाँ पर यह तात पर यह है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो केवल और केवल रोते ही रहते हैं हमेशा अपना चेहरा भी उनका मुर्जाय रहता है तो उनको देखकर जो दूसरे जो लोग है उनके चेहरे पर भी दुखी का कराएं और दूसरों को भी मुश्कराने का मौगा दें कहते हैं कि खुसिया बाटने से ही बढ़ती है एक हमने एक छोटा सा वीडियो बनाया था तो आप इसको मैं आप सभी से निविदन करूंगा कि इस वीडियो को आप लाइक करें शेयर करें और अपनी अनमोल प्रतिक् और मैं हर बार की तरह यह कहता हूं कि एक जो बुक विशेज कर बच्चों और पैरेंट्स के लिए उपियो की हो सकती है आप इसमें देख सकते हैं मेरे विविन इसमें सोसल मीडिया भी है मैं पूरे देश भर में इसको हजारों के तादात में निशन को बाठ चुका हूं यदि आपको चाहिए तो आप मुझसे संपर कर सकते हैं आपने वीडियो को देखा उसके लिए तहे दिल से आपका सुक्रिया धन्नवाद ठैंक्यू ठैंकि सुमत